Welcome back to another video. तो आज की वीडियो का थंबनेल आपने देख लिया होगा कि मुझे यूके से डिपोर्ट कर दिया है। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम बात करते हैं कि deportation होता क्या है। Deportation एक टर्म है मतलब कि आप किसी दूसरे कंट्री में जा रहे हो, जैसे मैं यूके गया था तो अगर वहाँ पर कोई इलीगल तरीके से रह रहा है या फिर किसी लॉ को ब्रीच करता है, कानून को तोड़ता है, तो वहाँ की कंट्री जो है वापस आपको अपने देश में भेज देगी। जैसे मेरे को India में वापस भेज दिया। तो मुझे भी नहीं पता था एक्चुअल में कि ऐसा हो रहा है, बस मैं सुन रहा था ये बातें फ़र्स्ट टाइम कि उसको डिपोर्ट कर दिया, उसको डिपोर्ट कर दिया। तो एक्चुअल में पता नहीं था ये सब चीज़ें, लेकिन आज मैं आपको मेरा खुद का इंसिडेंट बताऊंगा क्योंकि फ़िलहाल अब करंटली मैं India में ही हूँ। नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को मैं आ गया था India में, वॉलंटरी टिकट लेकर के वापस आ गया था। तो deportation कई टाइप से हो सकता है। फ़र्स्ट रीज़न ये हो सकता है अगर आप यूनिवर्सिटी अटेंड नहीं कर रहे हो तो जो आपकी यूनिवर्सिटी है वो होम ऑफिस को वहाँ पर मेल डाल देती है कि ये जो स्टूडेंट है ये यूनिवर्सिटी अटेंड नहीं कर रहा है, तो होम ऑफिस आपको घर से भी उठा सकती है जहाँ पर आप रह रहे हो, या फिर आपको ढूंढ लेगी कैसे न कैसे immigration डिपार्टमेंट जो होता है, तो आपको डिपोर्ट कर देंगे वो। डिपोर्ट करने से पहले डिटेन सेंटर में ले जाया जाता है। डिटेन सेंटर एक टाइप से लगा लो हॉस्टल टाइप होता है, लेकिन एक जेल टाइप भी होता है, दोनों तरीके से हम कह सकते हैं उस चीज़ को। तो मुझे भी डिटेन किया गया था ट्वेंटी डेज़ के लिए। तो एक्चुअल मेरे साथ जो इंसिडेंट हुआ वो थोड़ा अलग था, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में बताऊंगा। तो deportation जो मैं बता रहा था आपको कई टाइप से हो सकता है। अगर आप यूनिवर्सिटी नहीं लगा रहे हो तो तो भी आप डिपोर्ट हो सकते हो। दूसरा, अगर कोई इलीगल तरीके से रह रहा है, डॉक्यूमेंटेशन फेक है किसी के, तो आपको डायरेक्टली एयरपोर्ट से भी डिटेन कर सकते हैं वो, ठीक है। तो बी अवेयर, आपको मैं बस एक मैसेज देना था आज का, तो यही मोटिव था मेरा कि यूके जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया है अब इन चीज़ों को लेकर के, और वो कुछ ज़्यादा नहीं सुनेगा आपके, आप कुछ भी कहो उनको, ठीक है। immigration जो ऑफिसर्स होते हैं, आप कितना भी बैग कर लो उनके सामने, they will not listen, कुछ नहीं सुनेंगे वो आपके बारे में। हाँ, आपको मौका दिया जाएगा डिटेन सेंटर में जाने के बाद वहाँ पर, लेकिन आप वहाँ पर कर सकते हो, वो भी थोड़ा टिपिकल हो जाता है वहाँ पर जा कर के। आपको डिटेन रख किया जाता है वहाँ पर, डिटेनीज़ के तौर पे रखा जाता है, एक टाइप से आप कह सकते हो कैदी हो वहाँ पर आप, ठीक है। तो जो जैन इनटेक में स्टूडेंट जा रहे हैं, बी अवेयर, थोड़े उनके बता दूँ मैं, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स फेक हैं तो थोड़ा ध्यान से जाना, क्योंकि immigration अब बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया है। यूके बॉर्डर पर इंटरव्यू हो रहे हैं, क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, और कुछ केस ऐसे भी सुनने में आए हैं। और मैंने जहाँ पर मेरे को डिटेन किया था वहाँ पर उन जो जो वहाँ पर लोग थे उनसे भी मैंने सुना है कि डायरेक्टली एयरपोर्ट पे उतरने के बाद डायरेक्टली होम कंट्री भी भेज रहे हैं। ठीक है, मैं एक्चुअल बता रहा हूँ आपको जो सच्चाई है। मैं अभी India में हूँ, मेरे साथ जो बनी है मैं वो बताऊँगा आपको, नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा deportation मेरे को क्यों किया गया था, नेक्स्ट वीडियो उस पर होगी। तो आपको यही मैसेज दूंगा कि भाई अगर आप बैचलर्स पे आ रहे हो तो थोड़ा संभल के आना, क्योंकि आपको भी पता है बैचलर्स पे आओगे तो आपको काम भी ज़्यादा करना पड़ेगा फ़ीस निकालने के लिए। ठीक है, हर एक के मन में रहता है ये, और एक्चुअली है ये। ठीक है, आपके मन में रहेगा कि हमें काम करना है, करना पड़ेगा भाई, हम फैमिली पर भी बोझ नहीं बनना चाहते, आपको रेंट्स भी निकालने होते हैं, ग्रोसरी का भी होता है, ठीक है, बहुत कुछ होता है। तो बी अवेयर, अगर आप एज ए बैचलर्स पे आ रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा बैचलर्स डिग्री पर मत जाना, पहले बता रहा हूँ। मास्टर्स डिग्री पे जा रहे हो तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से एक साल की फ़ीस भर के जाओ और आप इज़िली वहाँ पर अपना एक्सपेंडिचर्स निकाल सकते हो। तो आज की वीडियो यही रहेगी, deportation के बारे में इतनी है। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि मुझे डिपोर्ट क्यों किया गया था। नेक्स्ट वीडियो में साथ ही साथ मैं आपको फुली डिटेल्ड वीडियो होगी, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि मेरा एक्सपीरियंस क्या था, डिटेन सेंटर में क्या होता है, क्या डॉक्यूमेंटेशन होती है वहाँ पर, ठीक है, आपके साथ क्या बिहेव किया जाता है, आपको फैसिलिटीज़ क्या दी जाती है वहाँ पर, ठीक है। होती तो वो एक टाइप से जेल ही है, लेकिन आपको फैसिलिटीज़ भी देते हैं, उसके बारे में बताऊंगा क्या करते हैं वहाँ पर क्या नहीं, आपको लॉयर मिलता है या नहीं, सब कुछ नेक्स्ट वीडियो में आपको फुली डिटेल्ड वीडियो मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।